RT-PCR से कैसे जांच किया जाता है कोरोना वायरस का, और RT-PCR में जो CT value आती है इससे क्या कोरोना के मरीज के खतरा कितना है इससे जाना जा सकता है, और घर बैठे पल्स ऑक्सीमीटर से हम किस तरह से अपना फर्स्ट एड ले सकते हैं, और हॉस्पिटल में इतनी भीड़ है कि वहाँ बेड नहीं है तो हम अपने इलाज को किस तरह से कर सकते हैं। पहले RT-PCR समझते हैं। देखिए, जो कोरोना वायरस है ना, ये ससुरा सबसे बड़ा समस्या है कि ये एक आरएनए वायरस है। आरएनए जो होता है, और हम लोग के पास डीएनए है। देखिए, डीएनए डबल हेलिक्स होता है, इसमें दोहरी रस्सी होती है, डबल स्टैंडर्ड होता है डीएनए का मॉडल। जबकि आरएनए जो होता है डीएनए का आधा होता है, ये केवल सिंगल स्टैंडर्ड सिंगल हेलिक्स होता है यहाँ पर। तो ये आरएनए हो गया, ये डीएनए। हमारे शरीर में डीएनए होता है, ये जेनेटिक होता है। और जो कोरोना वायरस है इसके अंदर जो है वो आरएनए है। समस्या ये है कि हम लोग आरएनए को नहीं चेक कर पाते। हमारे पास टेक्नोलॉजी जो है वो चेक करने की है, वो डीएनए को चेक करने की है। जैसे आपके बच्चे की शक्ल अगर आपके पड़ोसी से मैच करने लगती है ना, तो हम लोग डीएनए चेक करते हैं। लेकिन ससुरा कोरोना में डीएनए है ही नहीं है, तो चेक कैसे करेंगे? तो हमें उस आरएनए को जोड़कर, एगो एनए से एनए से जोड़ के हमें क्या बनाना पड़ेगा, डीएनए बनाना पड़ेगा। तो डीएनए जो होता है ये डबल स्टैंडर्ड होता है, इसका एक हिस्सा तोड़ दीजिएगा तो आरएनए बन जाता है। इस तोड़ने की क्रिया को ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, तोड़ने की क्रिया को ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। लेकिन ससुरा कोरोना में तो ये तो पहले से टूटल है, एक ही है, तो इसे जोड़ना होगा, तो इसे हमें आरएनए से वापस डीएनए बनाना होगा। तो जब डीएनए से आरएनए बनाए थे तो ट्रांसक्रिप्शन था, तो वापस आरएनए से जब डीएनए बनाएंगे तो उसे कहेंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। तो हमें कोरोना की जांच करने से सबसे पहले कोरोना के अंदर जो आरएनए है उसे जोड़कर हमें क्या बनाना पड़ेगा, डीएनए बनाना पड़ेगा। इस क्रिया को कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, इसी को कहा जाता है आरटी। तो कुछ लोग इसको रियल टाइम कह रहा है, इसे कहा जाता है आरटी। अब पीसीआर का होता है क्या, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। तो ये क्या किया जाता है, कई ठो चेन बनाने होते हैं, कई सर्किल बना के होता है। जैसे मान के चलिए एक यहाँ सर्किल, दो सर्किल बना दिए यहाँ पर, तो दो हो गया यहाँ पर, तो ऐसे करके बनाया जाता है। तो reverse transcription polymerase chain reaction, इसी आधार पर कोरोना जो होता है उसकी जांच किया जाता है। अब इसमें क्या जांच करते हैं समझिए। आपके नाक से लिया जाता है स्लाइवा, या मुंह से क्या लिया जाता है, स्लाइवा को लिया जाता है। इस स्लाइवा में है आपका आरएनए, उसे हम रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा बनाएंगे डीएनए, और डीएनए के बाद हम इसे मशीन में डालेंगे, इस ये RT-PCR की जो मशीन है। अब इस मशीन में हम इसका साइकिल बनाएंगे डीएनए का। कितने साइकिल बनाएंगे तो ध्यान से समझिएगा, यहीं पर होता है आपका साइकिल थ्रेशोल्ड क्या है।
वैज्ञानिकों ने या लैब वालों ने एक फिक्स वैल्यू रखा है, यहाँ पर थ्रेशोल्ड वैल्यू, यह है थ्रेशोल्ड वैल्यू। इनका जांचना है कि कोरोना के कितने चेन बनाए जाए, ये आरएनए का है, देखिए आरएनए का कितना चेन बनाया जाए कि उसके अंदर हमको कोरोना वायरस दिख जाए। आरएनए को किस में बदलना है, डीएनए में, और इसमें कितने चेन बनाए जाए कि हमको कम से कम क्या दिख जाए, कोरोना वायरस दिखाई दे दे। तो एक एवरेज वैल्यू निकाला गया कि कितने चेन घुमाना है, पैंतीस ठो। पैंतीस चेन घुमाएंगे और इस पैंतीस घुमाने तक में अगर कोरोना मिल गया तो हम कहेंगे कि भैया ये कोरोना पॉजिटिव है। लेकिन पैंतीस चेन घुमा दिए, यानी आरएनए का पैंतीस ठो डीएनए, मतलब समझिए टेक्निकल भाषा में, उसे चेन घुमा दिए और पैंतीस घुमाने के बाद भी नहीं मिला तो कह देंगे भैया तोरा में कोरोना वायरस मिल ही नहीं रहा। ऐसे समझिए इस नॉर्मल भाषा। ये जो जूस बनाने वाली मशीन होती है, इसमें आप मौसमी या कुछ भी डालते हैं और इधर से आप नचाते हैं, नचाते हैं तो आप बताइए पहला बार नचाते हैं तो क्या उसमें से रस निकलता है? नहीं। दो तीन बार ऐसे नचाइएगा तो नहीं निकले, उसके बाद उसमें से रस निकलता है, रस निकलता है ना। वैसे ही यहाँ पर भी है। फर्स्ट राउंड में अगर आप आरएनए को घुमाएंगे तो उसमें कोरोना डिटेक्ट नहीं हो पाता है। तो डॉक्टर यही देखता है साइकिल थ्रेशोल्ड में कितना साइकिल घुमाए हैं कि कोरोना निकला है। जैसे हम मौसमी डाल दिए तो कितना साइकिल घुमाएंगे कि मौसमी का रस निकले, कम से कम चार पांच बार घुमाएंगे ना तभी उसका रस निकलेगा, ऐसा नहीं कि तुरंत दाबते निकल जाएगा। तो मौसमी का CT value कितना हो गया, पाँच, कितना पे वो रस फेंका है। ऐसे ही आम का कर देंगे तो आम का तनी और निकलेगा देर में, आम का रस निकलेगा दस बार में। अमरूद डाल देंगे और कहेंगे कि अमरूद का बताइए तो CT value को वो साइकिल मारेंगे तो निकलेगा, अमरूद में रसे नहीं होता है तो ससुरा में दस पंद्रह बार मारेंगे तब रस निकलेगा। वैसे ही हो रहा है ससुरा कोरोना में। कोरोना में जब RT-PCR किया जा रहा है तो कहा जा रहा है कितना साइकिल करेंगे कि कोरोना डिटेक्ट हो जा रहा है। तो किसी किसी का पांचे साइकिल में कोरोना डिटेक्ट हो जा रहा है, तो कह रहे ससुराई में तो बहुते कोरोना था, पांचे बार घुमाए हैं मिल गया, और किसी किसी में नहीं मिल रहा है, दस बार घुमा रहा है तब मिल रहा है, तो कह रहा है भैया तोरा में कोरोना तनी कम है। और किसी किसी में बीस बार घुमाना पड़ रहा है, बीस साइकिल चलाना पड़ रहा है, बीस बीस साइकिल घुमाने के बाद उसमें कोरोना आ रहा है, तो उसका CT value कितना दे रहा है, बीस। किसी किसी का तीस साइकिल घुमा रहा है तब उसमें कोरोना मिल रहा है, मतलब उसमें ससुरा कोरोना है ही नहीं है, कोना कोना खोज दिया गया है। और किसी का पैंतीस घुमाया गया और तब वो नहीं मिला तो उसे कह देते हैं तुम निगेटिव हो, यानी CT value ज़्यादा होगा तो ठीक बात है, मतलब कोरोना जल्दी नहीं मिला है। और CT value कम है, मान के चलिए दो है CT value, यानी दो ये राउंड मारा धाए दे कोरोना मिल गया, इसका मतलब ससुरा बहुत ज़्यादा कोरोना है।
समझ में आ रहा है कि नहीं? अब किसी का CTV्हैल्यू 30 है, मतलब सोचा 30 राउंड मारा है तब तो जाके उसको कोरोना दिखा है। तो CTव्हैल्यू का ज़्यादा होना ये दिखाता है कि कोरोना की मात्रा कम है, और CTव्हैल्यू कम है मतलब तुरंत कोरोना मिल गया, मतलब शरीर में कोरोना की वैल्यू ज़्यादा है। CTव्हैल्यू से आपके स्वास्थ्य पर कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी का CTव्हैल्यू ज़्यादा है मतलब कोरोना कम है, तो ऐसा नहीं कि वो खतरे से बाहर है। कोरोना कम रहे या ज़्यादा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता भैया, वो तो एक बार आएगा और खटाखट अपना रेप्लिकेशन करके बढ़ा लेगा। कई बार ऐसा भी देखा जाता है किसी का सलाइवा लेने में कम आ जाता है, कम सलाइवा आता है तो उसका CTव्हैल्यू ज़्यादा आ जाता है, क्योंकि उसमें से कोरोना जल्दी मिलता ही नहीं है। जैसे आप समझिए, दूसरा एग्जाम्पल लेके समझाते हैं। जैसे कोई व्यक्ति है, शुरू कोरोना उसको शुरुआत में हुआ, तो जैसे उसके शरीर में कोरोना घुसा तुरंत तो वो कोरोना फैल नहीं जाएगा। तो जैसे कोरोना घुसेगा अब वो जाएगा अपने RT-PCR करने, तो उसका एक राउंड करेगा RT-PCR तो कोरोना मिलेगा नहीं, क्योंकि अभी अभी एंट्री मारा, अभी तो बहुत कम होगा। तो उसका दो, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस पे जाके डिटेक्ट होगा। तो डॉक्टर कहेगा अरे भैया आपका सी, CTव्हैल्यू तो 25 है, मैंने जल्दी कोरोना मिल ही नहीं रहा था। लेकिन अगर वही मरीज 10 दिन बाद चेक कराने जाएगा तो उसके फेफड़ा में तो पूरा कोरोना भर गया होगा। अब जब चेक करेगा तो दो ये चार राउंड मारेगा, इसे दो चार पाँच का अरे पाँच में मिल गया तो कोरोना कम हो गया, तो CTव्हैल्यू कम हो गया। लेकिन जब वो मरीज 15-20 दिन बाद ठीक हो जाएगा तो उसके शरीर से तो कोरोना मर चुका है। अब जब उसका CTव्हैल्यू चेक कीजिएगा तो बहुत ज़्यादा साइकिल चलाना पड़ेगा, क्योंकि मर और के खत्म हो गए सब, कोई कोना वोना में बचल होंगे सब, तो बहुत ज़्यादा साइकिल चलाना पड़ेगा। मतलब समझिए क्या है कि शुरुआत में आपके शरीर में कोरोना कम होता है, इसलिए साइकिल ज़्यादा चलाना पड़ता है, तो सीटी, CTव्हैल्यू ज़्यादा होती है। लेकिन जैसे जैसे बीच वाली स्थिति में आते हैं, बीमार पड़ने लगते हैं, तो CTव्हैल्यू घटने लगती है। क्यों? क्योंकि तुरंत कम में साइकिल में आपको कोरोना मिल जाता है, और जब आप ठीक होने लगते हैं, एंड होने लगते हैं, तो फिर CTव्हैल्यू बढ़ जाता है। मतलब समझिए यहाँ पर CTव्हैल्यू जो है वो कोरोना लोड, मतलब कोरोना का कितना लोड है, इस दोनों में उल्टा संबंध है। आपका CTव्हैल्यू ज़्यादा मतलब कोरोना बहुत कम है, लेकिन इसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि जिसका CTव्हैल्यू कम है वो बच जाएगा, जिसका ज़्यादा है वो नहीं बचेगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये केवल कोरोना के वर्तमान संख्या को बताता है। संख्या से क्या मतलब, ये तो तुरंत बढ़ा ही लेता है अपनी संख्या, कोरोना को संख्या से मतलब है। तो अगर बताइए CTव्हैल्यू कम तो लोड वैल्यू ज़्यादा। हम आपको बताते हैं, यहाँ हम मरीज का CTव्हैल्यू लिखे, हम कहते हैं कि इसमें बताइए वह कौन सा मरीज है जिसमें सबसे ज़्यादा सीटी, मतलब का किस स्थिति में सबसे ज़्यादा वायरस दिखने हैं, सबसे वायरस ज़्यादा कब दिखेंगे?
सीटी CT value पर तुरंत वायरस कब दिखेंगे? देखिए आप यहाँ पे पाँच पर, जिसका CT value पाँच है, मतलब ससुरा पांचे साइकिल में उसको कोरोना मिल गया, पांचे बार साइकिल घुमाया उसको कोरोना मिल गया, मतलब बहुत ज़्यादा पूरा शरीर में कोरोना भर ले था। सबसे कम कोरोना किसमें देखा गया? तो जिसका CT value बत्तीस है, क्योंकि बत्तीस राउंड किया है, खोजते खोजते पाँच में नहीं मिला, बी पंद्रह में नहीं मिला, पच्चीस में नहीं मिला, लास्ट में मिला बत्तीस, मैंने बहुत ही कम कोरोना है। लेकिन कोई गारंटी नहीं कि इसमें कौन बचेगा, कौन मरेगा, कौन ठीक होगा, क्योंकि कोरोना खुद की संख्या बढ़ाने में स्वतंत्र है। RT-PCR का जो टेस्ट है वो हॉस्पिटल में जाके ही होता है और।